तो वहीं यूपी बीजेपी अध्यक्ष की अखिलेश यादव को सलाह, कांग्रेस से दूर रहने की सलाह दी है bhupendra chaudhary ने अखिलेश यादव को। कांग्रेस ने किसी दल का भला नहीं किया है, ये कहा गया है। तो देखिए किस तरीके से bhupendra chaudhary की तरफ से अखिलेश यादव को सलाह दी गई जब वो मंच पर थे, उन्होंने क्या कुछ कहा इस दौरान सुनिए जरा।
अखिलेश यादव जी, मैं आपको सावधान कर रहा हूं कि कांग्रेस भस्मासुर है और बहुत बहुत ही जल्दी आपको ठिकाने लगाने का काम करेगी। कांग्रेस की नज़र में आपके मुस्लिम वोट पर है। कांग्रेस की सोच और उनकी कार्यशैली लोकतंत्र की कोई गुंजाइश नहीं है। कांग्रेस का एक इकोसिस्टम है जो हारने वालों को जीता हुआ बताकर जीतने वालों पर प्रश्न खड़े करता है।
तो आपने सुना bhupendra chaudhary को उत्तर प्रदेश में, क्योंकि लोकसभा चुनाव 2024 के बाद से ही भारतीय जनता पार्टी की ये पहली कार्य समिति की बैठक हो रही है और ऐसे में बैठक में विधानसभा चुनाव 2027 में पार्टी के मुख्य एजेंडे क्या रहेंगे इसको लेकर बातचीत की जा रही है। बैठक में लोकसभा चुनाव में मिली हार के कारणों पर मंथन माना जा रहा है कि किया जा रहा है। साथ ही आगामी दिनों में 10 विधानसभा सीटें हैं जिन पर उपचुनाव होना है और 2027 विधानसभा चुनाव का रोड मैप भी तैयार करना है। लेकिन इसके लिए इंपॉर्टेंट ये है कि जनता के बीच जाकर, देखिए भारतीय जनता पार्टी वो पार्टी है जो जनता के बीच रहती है, इसीलिए क्योंकि जो उसके कार्यकर्ता हैं वो सुपर एक्टिव रहते हैं। बूथ लेवल पर कहते हैं कि अगर कोई पार्टी काम करती है तो वो बीजेपी है। और इस बार जाहिर सी बात है, पहले लोकसभा चुनाव की बात कर लीजिए, उसके बाद कल ही जो सात राज्यों की तेरह विधानसभा सीटों पर जो नतीजा है, उपचुनाव जो हुए, उसमें से पहले तो इन तेरह सीटों में से तीन सीटें थी भारतीय जनता पार्टी के खाते में, लेकिन एक सीट इस बार आ, उसके हाथ से छिटक गई, दो सीटें उसके पास आई। सोचिए बद्रीनाथ जैसी सीट पर अगर भारतीय जनता पार्टी को हार का सामना करना पड़ रहा है तो ये उसके लिए सच में चिंतन मंथन का दौर शुरू हो चुका है। भले ही ये हम बात उत्तराखंड की या बाकी राज्यों की कर ले, लेकिन ये लागू उत्तर प्रदेश में भी होता है, क्योंकि आप जानते हैं अयोध्या से हार का सामना करना पड़ा था बीजेपी को और उसके बाद बहुत ज्यादा रिएक्शंस सोशल मीडिया पर भी सामने आ रहे थे कि यहाँ पर क्या हुआ। हालांकि इस बैठक में सीएम योगी, दोनों डेप्यूटी सीएम, भाजपा के कई वरिष्ठ नेता भी वहां पर मौजूद रहे।
की कार्य समिति की बैठक चल रही है, हमारे साथ दिनेश शर्मा जी हैं। सर ये बताइए क्या कुछ बैठक में हुआ? सर एक, एक
नहीं, ये रूटीन बैठक होती है। प्रदेश कार्यकारिणी की बैठक का मतलब है कि हर तीन महीने में वैसे होता है, लेकिन चुनाव के कारण थोड़ा सा विलंब हुआ था। माननीय राष्ट्रीय अध्यक्ष का मार्गदर्शन इसमें मिलेगा, माननीय मुख्यमंत्री जी का मार्गदर्शन मिलेगा और मैं समझता हूँ कार्यकर्ता जोर शोर से दुगनी उमंग से लगे और उसे करना क्या है। जो जो कार्यक्रम आ रहे हैं पार्टी के, उनको करते हुए अपने जनाधार को और अधिक बढ़ाना और पार्टी का दिशा निर्देश क्या होगा ये राष्ट्रीय अध्यक्ष जी के भाषण से क्लियर होगा।
कल सर जो उपचुनाव के नतीजे आए हैं उसमें तेरह में से दो सीटें भारतीय जनता पार्टी को, उस पर भी
चुनाव के नतीजे जहां के आए हैं वहां पहले भी विपक्षी जीता हुआ है, उसमें कोई अंतर नहीं है। आप तृणमूल की चारों सीट तृणमूल के पास थी, वो तृणमूल जीते। बीजेपी मध्य प्रदेश में बीजेपी के पास थी, बीजेपी जीती है। एक जो बीजेपी के पास हिमाचल की थी वो बीजेपी जीती है। इसलिए जो इस प्रकार का प्रचार करते लोग उनको आंकड़े नहीं पता है। और मैं समझता हूं कि जो भारतीय जनता पार्टी है आज भी सबसे बड़ी पार्टी है और मजबूती के साथ दोबारा सरकार जो 27 में बने इसके लिए काम कर रहे हैं।
बिल्कुल, भारतीय जनता पार्टी बहुत मजबूत पार्टी है, ऐसा दिनेश शर्मा ने कहा और आने वाले 2027 के चुनाव के लिए तैयारी करें। कैमरामैन रोशन के साथ आशुतोष मिश्रा, Bharat 24, लखनऊ।
तो आपने दिनेश शर्मा को सुना और इसी के साथ बैठक इस वक्त भी चल रही है। तीन हजार के करीब ये कहा जा रहा है कि नेता कार्यकर्ता पहुंचे हैं इस बैठक में और मंत्र इन सभी को दिया जाएगा कि कैसे जोश भरें ये आने वाले समय के लिए, और साथ ही साथ जो रणनीति है, स्ट्रैटेजी है, वो भी तय की जाएगी। क्योंकि आप देखिए आगामी दिनों में दस विधानसभा सीटों पर उपचुनाव होने हैं, उन पर कैसे जीत दर्ज की जाए। और क्योंकि जो इस बार सात राज्यों की तेरह विधानसभा सीटों पर उपचुनाव हुआ, इंडिया वर्सेस एनडीए ये था, लेकिन एनडीए को झटके यहां पर लगा है।